हेलो एवरीवन, मैं Swapnil Tiwari साकार एकेडमी में आप सभी का फिर से स्वागत करता हूं। कैसे हैं आप सभी? मैं आशा करता हूं कि आप सभी स्वस्थ हैं, सुरक्षित हैं। दोस्तों, आज हम GEOGRAPHY का अध्ययन करेंगे। GEOGRAPHY में आज हमने जो विषय चुना है वो है JALWAYU. अब हमने JALWAYU विषय ही क्यों चुना है? भाई JALWAYU जो टॉपिक है या CLIMATE हम जिसे कहें, बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है, बहुत ही रोचक टॉपिक है। अभी मौसम परिवर्तन हो रहा है, बारिश का मौसम आ रहा है। बारिश के मौसम में तो बारिश होती ही है, लेकिन कभी-कभार गर्मी में भी बारिश हो जाती है, शीत ऋतु में बारिश हो जाती है। आखिर क्यों? शीत ऋतु में हम रट लेते हैं भाई तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश के दक्षिणी क्षेत्र में बारिश होती है, तो आखिर क्यों होती है? हम रट लेते हैं भाई भारत के उत्तर पश्चिम क्षेत्र, पंजाब के क्षेत्र में बारिश होती है, तो क्यों होती है? ये तो हमने रट लिया, लेकिन हमें तो देखने को मिलता है कि भाई छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश के भी क्षेत्र में शीत ऋतु में बारिश हो जाती है, तो क्यों होती है? हाल ही में अरब सागर में ताउक्ते तूफान आया, ताउक्ते चक्रवात आया, तो वह चक्रवात क्यों आया? अब अरब सागर में तो अभी आया, लेकिन बंगाल की खाड़ी में तो चक्रवात प्रतिवर्ष आता है, नियमित रूप से आता है और साल में दो बार आता है। एक बार मई जून के महीने में आएगा और एक बार आपका सितंबर अक्टूबर के महीने में आएगा। तो क्या ये इनका रूटीन है चक्रवात का? चक्रवात कहीं आता है तो क्यों आता है, और भारत में बंगाल की खाड़ी में ही ये साल में दो बार क्यों आता है? ऐसे ढेर सारे सवालों के उत्तर जानना जितना ही रोचक है, जितना ही मज़ेदार है, उतना ही हमारी परीक्षा की दृष्टि से भी बहुत महत्वपूर्ण है। GEOGRAPHY में CLIMATE या JALWAYU एक ऐसा टॉपिक है जो किसी भी एग्जाम में इससे एक ना एक क्वेश्चन आपके एग्जाम में आता ही है। तो जैसे हम इसके पहले गणित विषय से संबंधित एक सीरीज़ देख रहे थे, पुराने एग्जाम के क्वेश्चन को हल कर रहे थे, आपने नहीं देखा है तो आप हमारे चैनल में जाकर देख सकते हैं, जिसमें हमने क्षेत्रमिति और व्यापम, क्षेत्रमिति और क्षेत्रफल अर्थात ज्योमेट्री और मेंसुरेशन से संबंधित ढेर सारे टॉपिक हमने देखे हैं, व्यापम के पुराने क्वेश्चन देखे हैं। उसी प्रकार हम GEOGRAPHY में भी अब एक सीरीज़ के तौर पे हम वीडियोस को पब्लिश करेंगे, जिसमें हम एकदम बेसिक से JALWAYU के सारे कॉन्सेप्ट को देखते जाएंगे। आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें और इस सीरीज़ के सारे वीडियोस देखें, जिससे आपका JALWAYU का कॉन्सेप्ट पूरा क्लियर हो जाएगा और आपसे एग्जाम में JALWAYU से संबंधित क्वेश्चन में, CLIMATE से रिलेटेड किसी भी क्वेश्चन में आपसे गलती नहीं होगी। ये हमारी गारंटी है, ठीक है। बहुत ही आसानी से समझेंगे, बहुत ही सरल भाषा में समझेंगे और पूरा समझने का चीज़ है। और ये इंटरेस्टिंग इसीलिए है क्योंकि जनरल स्टडीज़ में, सामान्य अध्ययन में GEOGRAPHY ही इकलौता ऐसा सब्जेक्ट है जो आपको आपकी आंख से दिखता है, हवाएं आपको महसूस होती है, नदी पहाड़ आपको दिखते हैं, पानी गिरता हुआ आपको दिखता है। आपको हिस्ट्री दिखता है क्या? साक्ष्य दिखते हैं। आपको इकोनॉमी दिखता है क्या? नहीं। कॉन्स्टिट्यूशन दिखता है क्या? नहीं। वो सारी कॉन्सेप्चुअल चीज़ें हैं या फैक्चुअल चीज़ें हैं, लेकिन ये GEOGRAPHY आपको चारों तरफ दिखता है, ठीक है। तो इसका नॉलेज होना अपने आप में इंटरेस्टिंग भी है और हमारी परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण भी है। तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। आज हमारे JALWAYU टॉपिक के अंतर्गत पहला विडियो लेक्चर ये रहेगा जिसमें हम JALWAYU का जो मुख्य घटक होता है वायु या पवन, ठीक है, तो वायु या पवनों के बारे में देखेंगे, जिससे संबंधित हम VAYUDAAB की पेटियों पर चर्चा करेंगे। VAYUDAAB की पेटी या ATOMOSPHERIc Pressure Belt के ऊपर हम चर्चा करेंगे। ये क्या होता है अभी हम आते हैं धीरे से। पहला तो हम बेसिक चीज़ ये समझ लेते हैं, हम दो वर्ड यूज़ करते हैं, एक तो होता है क्या हमारा वायु और दूसरा होता है पवन। क्या ये दोनों सेम है, वायु या पवन? नहीं। वायु कहने का मतलब होगा स्थिर, हवा की एक मात्रा जो स्थिर है, रुकी हुई है, उसे हम वायु कहते हैं, या इंग्लिश में इसे ही AIR कहेंगे, ठीक है। लेकिन अगर हम पवन की बात करेंगे या हवा इसे कहेंगे तो पवन कहने का मतलब कि वायु की वह मात्रा जिसमें गति है, जिसमें कोई ना कोई एक वेलोसिटी है, एक गति है, एक दिशा है, एक दिशा में वो चल रही है, वो बह रही है। तो चलने वाली जो हवा है, सॉरी जो चलने वाली वायु है वो क्या कहलाएगी? पवन। समझ में आया? हवा यदि रुकी हुई है तो वो क्या है आपका वायु है, हवा यदि चल रही है तो वो क्या है? पवन है। बोलचाल की भाषा में भी हम सिंपल हवा चल रही है, पवन चल रही है ही बोलते हैं, ठीक है। और रुकी हुई है तो वो केवल और केवल वायु है। क्लियर हो रहा है? तो ये तो एकदम बेसिक चीज़ समझ ली। अब हवाएं चलती है तो HAWAYE kaise CHLTI HAI? हम GEOGRAPHY थोड़ा बहुत यदि पढ़े हैं स्कूल में तो हमें याद होगा कि एक लाइन हम रट लिए थे कि हवाएं हमेशा उच्च VAYUDAAB से निम्न VAYUDAAB की ओर चलती है, कि जो WIND है हमेशा हाई प्रेशर बेल्ट से लो प्रेशर बेल्ट की ओर चलती है, उच्च VAYUDAAB से निम्न VAYUDAAB की ओर चलेगी, हाई प्रेशर से लो प्रेशर। अब इसे समझ लेते हैं आप। तो सबसे पहले आसान तरीके से जो उसमें ये रटना आसान होगा वो हम तरीका देखते हैं, उसे समझते हैं। जैसे कि ये कोई क्षेत्र है जहाँ का ताप क्या है, टेम्परेचर क्या है, ज़्यादा है, ये एक क्षेत्र है। और वैसे ही एक दूसरा क्षेत्र है जहाँ का ताप या टेम्परेचर क्या है आपका कम। तो VAYUDAAB को सबसे पहले हम सबसे आसानी से टेम्परेचर से लिंक करेंगे। एक्चुअल में वर्किंग ऐसा होता नहीं है, वो हम समझेंगे वर्किंग कैसा होता है। भाई अगर ताप ज़्यादा है तो हम मान लेंगे वहाँ पे जो VAYUDAAB है वो क्या होगा, निम्न होगा। ताप ज़्यादा है तो सीधा समझ लेना है VAYUDAAB क्या होगा, निम्न होगा। और ताप कम है तो वहाँ पे क्या होगा भैया, VAYUDAAB क्या होगा, ज़्यादा होगा।
ताप कम है तो VAYUDAAB क्या होगा, ज़्यादा। और अभी हम एक लाइन सुने हैं कि क्या, हवाएं हमेशा उच्च VAYUDAAB से निम्न VAYUDAAB की ओर चलती है। तो अगर तापमान कम है तो VAYUDAAB ज़्यादा होगा, तापमान ज़्यादा है तो VAYUDAAB क्या होगा, कम। और हवाएं हमेशा उच्च VAYUDAAB से कहाँ चलेगी, निम्न VAYUDAAB की ओर चलेगी। तो ये रटने वाला कॉन्सेप्ट है, इसको सीधा टेम्परेचर से लिंक करना है। तापमान ज़्यादा तो VAYUDAAB कम, उसको उल्टा कर देना है, इन्वर्सली प्रोपोर्शनेट सीधा कर देना है, ठीक। और तापमान आपका कम तो VAYUDAAB क्या होगा, ज़्यादा, और हवा उच्च VAYUDAAB से निम्न VAYUDAAB की ओर चलेगी। लेकिन एक्चुअल में ये वर्क ऐसे नहीं करता है। ये वर्क कैसे करता है उसे भी हम समझ लेते हैं। भाई ये VAYUDAAB वर्ड क्यों आया, आखिर यहाँ पे केवल हम दाब प्रेशर क्यों नहीं बोल रहे हैं, यहाँ पे हम VAYUDAAB ATMOSPHERIC PRESSURE क्यों बोल रहे हैं, ठीक है। तो इसे हम समझते हैं। क्या होता है कि जिस जगह का तापमान ज़्यादा होता है, ठीक है, जिस जगह का तापमान ज़्यादा होता है तो भाई हम जानते हैं गैसें ताप पाकर फैलने लगती है, फटने लगती है, हल्की होकर क्या है ऊपर उठने लगती है, ठीक है। तो जब तापमान ज़्यादा होता है तो हवाओं के जो कण हैं, उसके जो पार्टिकल हैं, उसके जो अणु परमाणु हैं, वो गैसों के फैलने लगते हैं, विसरित होने लगते हैं, ठीक है। तो तापमान जब भी ज़्यादा होता है तो हवाएं क्या होती है भैया, हल्की होकर ऊपर उठने लगती है। कौन सी हवा, गर्म हवा। हवाएं गर्म होती है, तापमान ज़्यादा है, हवाएं गर्म हुई, हल्की होकर ऊपर उठने लगी। तो दबाव, दबाव यानी कभी भी ऊपर से नीचे किसी चीज को दबाया जाना, वही उसी को हम आम भाषा में दबाव कहेंगे। तो जब हवाएं हल्की होकर ऊपर उठेंगी तो क्या दबाव वहां पे है? नहीं है। इसीलिए कहा जाता है कि तापमान उच्च होता है तो VAYUDAAB क्या होने लगता है, निम्न होने लगता है। समझ में आया कारण? क्योंकि तापमान जब ज़्यादा होता है तो हवाएं गर्म होकर हल्की उठ होती है और ऊपर उठने लगती है, जिसके कारण VAYUDAAB आपका क्या हो जाएगा, निम्न हो जाएगा। इसी का अपोजिट, अगर आपका तापमान कम है, तापमान कम है तो भैया टेम्परेचर कम है, अब हवाएं जो गर्म होकर फैल रही थी अब वो थोड़ी सी सघन होगी, सघन होगी, जिसके कारण क्या है भैया, हवाएं इस क्षेत्र में ठंडी होकर नीचे दबती है। हवाएं इस क्षेत्र में ठंडी होकर क्या होती भैया, नीचे दबने लगती है। ये कैसी हवाएं हैं, ठंडी हवाएं हैं। तो चूंकि जो चीज नीचे दब रही है तो वहां दबाव क्या है, ज्यादा बोला जा रहा है। और किसका दबाव है, वायु का दबाव है। हवा नीचे आ रही है, दब रही है, इसीलिए VAYUDAAB यहाँ पे क्या हो रहा है, बढ़ रहा है। समझ में आया? इसीलिए कहा जाता है कि अगर तापमान कम है तो VAYUDAAB क्या होगा, उच्च होगा। क्लियर हो रही है बात?
अब चूंकि गर्म हवाएं हल्की होकर ऊपर उठेंगी और ऊपर उठकर फैलने लगेंगी, उसी का स्थान लेने के लिए ठंडी हवाएं नीचे से आएंगी, उसी का स्थान लेने के लिए ठंडी हवाएं नीचे से आएंगी। तो हो गया ना, हवाएं उच्च VAYUDAAB से निम्न VAYUDAAB की ओर चलने लगी। इसीलिए ये टर्म यूज किया जाता है कि हवाएं हमेशा उच्च VAYUDAAB से, हाई ATOMOSPHERIc Pressure से निम्न VAYUDAAB, लो ATOMOSPHERIc Pressure तक चलती है। क्लियर हो रहा है? ठीक है, तो ये कॉन्सेप्ट समझ में आया। इसका कॉन्सेप्ट कहाँ से है? हवा के गर्म होकर ऊपर उठने से और हवा के ठंडे होकर नीचे दबने से। ये समझना बहुत जरूरी है। इसके आधार पर ही हम पृथ्वी पर पाए जाने वाले, सीधा एक बेसिक क्वेश्चन बनता है, पृथ्वी पर कितने दाब की पेटियां पाई जाती है, कितने प्रेशर बेल्ट पाए जाते हैं। तो पृथ्वी पर सात प्रेशर बेल्ट पाए जाते हैं। कैसे पाए जाते हैं, कौन से हो देखेंगे, और वो प्रेशर बेल्ट बने कैसे हैं, इसी कॉन्सेप्ट के आधार पर ही प्रेशर बेल्ट बने हैं। तो ये कॉन्सेप्ट अगर दिमाग में बैठ गया, प्रेशर बेल्ट आपके दिमाग में बैठ जाएगा और वहां से हम सीधा हवा को चलाने लगेंगे। और फिर देखेंगे धीरे धीरे हम आगे जाएंगे कि भाई स्थायी पवनें क्या होती है, अस्थायी पवनें कैसे होती है, भारत में मानसून का आगमन दक्षिण पश्चिम से ही क्यों आता है, ये ढेर सारी चीजें हम इसे लाइन से देखते जाएंगे, बेसिक से समझते हैं। तो ये फंडा क्लियर हुआ, हवाएं ठंडी होके नीचे दब रही है, नीचे दब रही है, इसीलिए VAYUDAAB क्या है भैया, उच्च, दबाव वहां पे ज्यादा है। या उल्टा लिंक करोगे, तापमान कम है तो VAYUDAAB ज्यादा है, यहां पर भी तापमान ज्यादा है तो हवाएं हल्की होके क्या है भैया ऊपर उठ रही है। या लिंक करोगे कि तापमान ज्यादा होगा तो VAYUDAAB क्या होगा, निम्न, जो ऊपर उठ रहा है वो दबाव तो कम ही रखेगा, इसीलिए VAYUDAAB निम्न होगा। और इस प्रकार गर्म हवा हल्की होकर ऊपर उठ जाएंगी और ठंडी हवा उसका स्थान लेने के लिए आएंगी, इसीलिए कहा जाता है हवाएं उच्च VAYUDAAB से निम्न VAYUDAAB की ओर चलती है। क्लियर है? चलिए आगे चलते हैं। इसी कॉन्सेप्ट को आगे बढ़ाते हुए अब हम पृथ्वी में पाए जाने वाली विभिन्न VAYUDAAB की पेटियों को देखते हैं। सात प्रकार की पृथ्वी में VAYUDAAB की पेटियां पाई जाती हैं, ठीक। तो उसके लिए सबसे पहले हम एक ग्लोब बना लेते हैं, ठीक है। समझ लो पृथ्वी है, ठीक है, गोल है लगभग। तो पृथ्वी के बीचों बीच ये जीरो डिग्री की अक्षांश रेखा है। अक्षांश रेखा वाले टॉपिक में मैंने आपको बताया है, ठीक है। इसे ही विषुवत रेखा, चूंकि पृथ्वी के भाग को दो भागों में बांट रही है इसीलिए इसे भूमध्य रेखा भी कहते हैं या इक्वेटर भी कहते हैं। तो अक्षांश वाला टॉपिक यदि आपने नहीं देखा है तो हमारे चैनल पर अवेलेबल है, पूरा वीडियो आप अक्षांश वाला देख सकते हैं, ठीक। तो अभी हम यहाँ VAYUDAAB की बात कर रहे हैं, तो जीरो डिग्री अक्षांश रेखा के पास, ठीक है, जीरो डिग्री अक्षांश रेखा का जो क्षेत्र होता है, तो पृथ्वी की स्थिति सूर्य के सापेक्ष कुछ इस प्रकार है।
कि ये जीरो डिग्री के आसपास का जो क्षेत्र है या पृथ्वी के मध्य का जो क्षेत्र है, यहाँ वर्ष भर सूरज की किरणें लंबवत, साल भर सूरज की किरणें परपेंडिकुलर सीधा पड़ती रहती है। इस क्षेत्र में इसीलिए दिन और रात बराबर होते हैं, बारह घंटे का दिन और बारह घंटे की रात होती है, इसे इक्विनॉक्स कहा जाता है। मैंने आपको अक्षांश वाली क्लास में बताया है, आप देख सकते हैं वहां पे। तो चूंकि यहाँ पर तापमान वर्ष भर लगातार सूरज का ताप मिलते रहता है, वर्ष भर यहाँ पे क्या होता रहता है भैया, सूरज का ताप मिलने के कारण इस क्षेत्र का तापमान वर्ष भर क्या रहता है, ज्यादा रहता है, ठीक है। चूंकि इस क्षेत्र का तापमान वर्ष भर ज्यादा रहता है, इसीलिए इस क्षेत्र को क्या कहते हैं, उष्णकटिबंध या ट्रॉपिकल जोन कहते हैं, ठीक। तो सबसे पहले हम देख रहे हैं क्या, उष्णकटिबंध या ट्रॉपिकल जोन, उष्णकटिबंध या ट्रॉपिकल जोन, ठीक है। तो उष्णकटिबंध कहाँ, कौन सा क्षेत्र है, भूमध्य रेखीय क्षेत्र या पृथ्वी के मध्य का क्षेत्र, जहां वर्ष भर सूरज की किरणें लंबवत पड़ती, जिसके कारण ताप की मात्रा वर्ष भर मिलती रहती है, इसीलिए इसे क्या कहा जाता है, उष्णकटिबंध कहा जाता है। अब यहाँ पे कुछ जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बनता है, उष्णकटिबंध का क्षेत्र क्या होता है। अक्षांश रेखा हम देखें कि भाई आपकी अक्षांश रेखाएं जो होती है, नब्बे अक्षांश रेखा उत्तर की ओर, नब्बे अक्षांश रेखा क्या होती है भैया, दक्षिण की ओर होती है, ठीक है। तो 10 डिग्री उत्तरी अक्षांश से लेकर 10 डिग्री दक्षिणी अक्षांश तक, ठीक है, यहाँ पे ये 10 डिग्री आपका उत्तरी अक्षांश से लेकर 10 डिग्री आपका दक्षिणी अक्षांश का जो क्षेत्र है, यही क्या कहलाता है, उष्णकटिबंध। क्लियर हुआ? लेकिन <clears throat> यदि आपसे पूछेगा डोलड्रम, यदि आपसे पूछेगा डोलड्रम, तो डोलड्रम का रेंज होता है पाँच डिग्री उत्तरी अक्षांश से लेकर पाँच डिग्री दक्षिणी अक्षांश तक, ठीक है। यानी कि ये जो यहाँ बीच का जो क्षेत्र रहेगा इसे कहा जाता है डोलड्रम। इसे ही डोलड्रम कहते हैं या इसे ही शांत कटिबंध भी कहा जाता है। अब ये शांत कटिबंध क्यों है, इसे हम समझते हैं, ठीक है। देखिए क्या होता है कि भाई ये जो आपका उष्ण कटिबंध है, ताप यहाँ पे ज़्यादा मिल रहा है, हम समझ सकते हैं, ठीक है। अभी हम टेम्परेचर का ग्रेडियंट समझे थे, जहाँ तापमान ज़्यादा होता है वहाँ VAYUDAAB क्या हो जाता है, निम्न हो जाता है, ठीक है। और हवाएं हमेशा उच्च VAYUDAAB से क्या है भाई, निम्न VAYUDAAB की ओर आने लगती है। तो उत्तरी गोलार्ध से पवनें इधर आने लगती है और दक्षिणी गोलार्ध से पवनें इधर आने लगती है। क्लियर हो रहा? उत्तर ऊपर से उत्तरी गोलार्ध की पवनें भी इधर नीचे आने लगेगी भूमध्य रेखा की तरफ, और दक्षिणी गोलार्ध से भी इधर नीचे से पवनें भी कहाँ आने लगेगी, भूमध्य रेखा की तरफ। अब भूमध्य रेखा का जो क्षेत्र है वो क्या है, गर्म क्षेत्र है।
गर्म क्षेत्र होने के कारण क्या होता है भैया, जब चारों तरफ से हवाएं यहाँ आती है तो गर्म होकर जो है हल्की होकर ऊपर उठने लगती है। चूंकि हवाएं गर्म होकर हल्की होकर ऊपर उठने लगती है, ठीक है, जिसके कारण जो हवाएं क्षैतिज न चलकर ऊर्ध्वाधर चलने लगती है। यानी कि हवाएं ऐसा भाई सीधी नहीं चलेगी, हवाएं अगर सीधी चलेगी अपने मार्ग में तब कुछ उसकी गति रहेगी, रास्ते में पेड़ पौधा आएगा तो उसको हिलाएगी, बहुत तेज हवा चलेगी तो वो आंधी तूफान बन जाएगा। लेकिन जब हवाएं किसी जगह आकर यदि ऊपर उठ जा रही है, पूरी की पूरी हवा यदि ऊपर उठ जा रही है तो बीच का क्षेत्र तो शांत हो गया ना। वैसे भी तापमान वहां पे ज़्यादा है तो VAYUDAAB वहां पे क्या हो जा रहा है, निम्न हो जा रहा है। VAYUDAAB निम्न है यानी वहां पे वायु का दबाव बिल्कुल क्या है, कम। तो चूंकि हवाएं वहां पे ऊपर उड़ जाती है, किसी भी प्रकार की तेज हवा नहीं चलती, इसीलिए यह क्षेत्र बिल्कुल शांत रहता है और कोई भी आंधी तूफान यहाँ पर नहीं आते, कोई भी आंधी तूफान से नुकसान इस क्षेत्र में नहीं होता। इसीलिए इस क्षेत्र को क्या कहा जाता है, शांत कटिबंध भी कहा जाता है। तो एग्जाम में सीधा क्वेश्चन आता है कि डोलड्रम कौन सा क्षेत्र होता है, उष्ण कटिबंध के बीचों बीच का क्षेत्र, या 10 डिग्री उत्तरी अक्षांश से 10 डिग्री दक्षिणी अक्षांश तक, या 5 डिग्री, एग्जैक्ट आंसर है 5 डिग्री उत्तरी अक्षांश से लेके 5 डिग्री दक्षिणी अक्षांश तक। इंग्लिश में इसे कहेंगे 5 डिग्री नॉर्थर्न लैटिट्यूड से लेके 5 डिग्री साउथर्न लैटिट्यूड तक। क्लियर हो रही है बात? तो वही कहलाता है आपका डोलड्रम या शांत कटिबंध। शांत क्यों है समझ में आया? क्योंकि इस क्षेत्र में कोई आंधी या तूफान नहीं आते, इसीलिए क्या कहलाता है, शांत कटिबंध कहलाता है। ठीक, चलिए आगे चलते हैं। अब यहाँ पे क्या है भैया, हवाएं ऊपर उठ रही है, यहाँ तक फंडा हमारा क्लियर है। चूंकि यहाँ पे लो प्रेशर बेल्ट क्रिएट हो गया है, तापमान ज़्यादा है, इसीलिए वायु यहाँ, VAYUDAAB क्या हो गया, निम्न, इसीलिए यहाँ पे लो प्रेशर बेल्ट क्रिएट हो गया है। एल पी बी यहाँ पे लिख रहा हूँ, मतलब क्या, लो प्रेशर बेल्ट, निम्न दाब का क्षेत्र। अब बेल्ट या पेटी क्यों कह रहे हैं? क्योंकि भैया बेल्ट जैसे हम कमर में पहनते हैं, पूरा ऐसा गोल रहता है, पहनते हैं। पृथ्वी भी क्या है भाई, ऐसा गोलाकार है, परिधि है एक प्रकार से, जो रेखा बन रही है वो सामने थोड़ी है, तो टू डी डायग्राम हम देख रहे हैं। ग्लोब में देखेंगे तो पूरा ये क्या है, गोलाकार रेखा रहेगा, काल्पनिक रेखा है एक प्रकार से। तो इस क्षेत्र में बन रहा है पूरे गोल में, एक परिधि के स्वरूप में, सरकमफेरेंस के रूप में बन रहा है, इसीलिए इसे बेल्ट कह देते हैं। ठीक है, चलिए, तो यहाँ पे लो प्रेशर बेल्ट बन गया, निम्न दाब का क्षेत्र बन गया। अब हवाएं जो यहाँ चारों तरफ से आकर ऊपर उठी है, ठीक है, जो हवाएं चारों तरफ से आकर ऊपर उठती है उन्हें संवहनी धाराएं कहा जाता है, कन्वेक्शनल कहा जाता है। तो वो हम देखेंगे अभी आगे क्या होता है। अब हवाएं यहाँ ऊपर उठेगी तो ऊपर उठ के वायुमंडल क्रॉस करके एकदम मंगल ग्रह पहुंच जाएगी, ऐसा तो नहीं है। हवाएं जो ऊपर उठ रही है वो स्वाभाविक है, ऊंचाई के साथ तापमान क्या होता है, कम होता है। भाई हम जिस मंडल में, जिस वायुमंडल में रहते हैं, क्षोभ मंडल, ट्रोपोस्फियर, वहां पे ऊंचाई के साथ क्या होता है, तापमान कम होते जाता है।
क्यों कम हो जाता जाता है सर? मन में स्वाभाविक सवाल आएगा, ऊंचाई के साथ तापमान क्यों कम हो रहा है? ऊंचाई के साथ तापमान इसलिए कम होता है कि देखिए हम धरातल पर रह रहे हैं तो सूर्य का ताप तो हमें मिल ही रहा है, सीधी सी बात है, सूर्य का ताप हमें मिल रहा है। इसके साथ ही साथ क्या होता है, धरातल का भी ताप हमें मिल रहा है। औसत रूप से लगभग 15 डिग्री सेल्सियस का तापमान धरातल उत्सर्जित करते रहता है। धरातल का तापमान तो हमें फोकट में मिलता है, सूरज का तापमान अलग मिलता है, आजू बाजू जो दीवार है वो गर्म हो गई है वो हीट को अलग रिफ्लेक्ट करती है, हम जो सांस छोड़ते हैं उससे अलग तापमान निकलता है। हमारे आसपास व्यक्ति है भाई, आप अकेले रहोगे कमरे में बढ़िया लगेगा, इसी कमरे में यदि 25 लोग को भर दिया जाए तो टेम्परेचर बढ़ जाएगा। क्यों? व्यक्ति इंसान भी एक टेम्परेचर क्या है रिलीज करता है। तो धरातल में ये सारी चीज़ों की सघनता है। अब जैसे जैसे थोड़ा थोड़ा धरातल छोड़ के ऊपर उठते जाएंगे हम, तो भाई आजू बाजू जमीन का सबसे पहले तो धरातल का 15 डिग्री तापमान कम हो गया, आजू बाजू की दीवार का तापमान कम हो गया, व्यक्तियों, जानवरों, पशु पक्षियों के द्वारा जो टेम्परेचर रिलीज किया जा रहा है वो भी कम हो गया। इसीलिए ऊंचाई के साथ क्या होता है, तापमान कम होते जाता है। हम तो रट लिए कि भाई ट्रोपोस्फियर में क्या होता है, ऊंचाई के साथ तापमान कम होता है। हर 165 मीटर, मीटर की ऊंचाई पर एक डिग्री तापमान कम होते जाता है। बढ़िया से फैक्ट रट लिए ना, वो भी क्यों होता है, कैसे होता है हम देखेंगे। बाकी अभी आपको कारण समझ में आया क्यों ऊंचाई के साथ तापमान कम हो रहा है। ठीक, अब हवाएं हल्की होकर ऊपर उठती है और ऊपर उठ के ठंडी होती है, ठंडी हुई, फिर से सघन हुई, फिर से वजन हुआ, अब वो हवाएं फिर से नीचे आएंगी, लेकिन यहाँ तो नीचे नहीं आ सकती, ये तो गर्म क्षेत्र है। तो ये हवाएं क्या है, थोड़ा सा ऊपर चल देती है, थोड़ा सा इधर चल देती है नीचे, ठीक है। चूंकि ये हवाएं ऊपर होकर ठंडी होकर थोड़ा सा उत्तरी गोलार्ध में चले जाएगी और थोड़ा सा दक्षिणी गोलार्ध में चले जाएगी, दोनों तरफ जाएगी। मान लो आधा उत्तरी गोलार्ध में चले गई और आधा दक्षिणी गोलार्ध में चले गई। कैसे? ठंडी होकर भारी होकर। कब? हवाएं ऊपर उठी, ठंडी हुई, भारी हुई, भारी हुई यानी VAYUDAAB बढ़ गया, तो कुछ डिग्री थोड़ा सा ऊपर और कुछ डिग्री थोड़ा सा नीचे। अब ये कुछ डिग्री वाला जो हिस्सा है कहाँ पे पाया गया? ये 30 से 35 डिग्री का जो क्षेत्र था, यहां पे आपका 30 से 35 डिग्री का उत्तरी अक्षांश का क्षेत्र, वैसे ही आपका 30 से 35 डिग्री के अक्षांश का दक्षिणी गोलार्ध का क्षेत्र। अब हवाएं जो ऊपर उठी है वो इस गोलार्ध, इस क्षेत्र में आके क्या होती है, दबती। जब रिसर्च किया गया तो ये पाया गया कि ये जो हवाएं यहाँ से ऊपर उठी है, ये हवाएं जब उत्तरी गोलार्ध में आती है तो उत्तरी गोलार्ध के 30 से 35 डिग्री अक्षांश के बीच आती है, वहां पे दबती है, और वैसे ही दक्षिणी गोलार्ध में भी 30 से 35 डिग्री अक्षांश के बीच आके दबती है। चूंकि आके दब रही है, VAYUDAAB यहाँ पे ज़्यादा है, इसीलिए यहाँ पर हाई प्रेशर बेल्ट बनता है, उच्च VAYUDAAB का क्षेत्र बनता है उत्तरी गोलार्ध में भी, और यहाँ पर भी आपका उच्च VAYUDAAB का क्षेत्र बनता है दक्षिणी गोलार्ध में ही। और इसे ही कहा जाता है आपका क्या, उपोष्ण कटिबंध। इसे ही क्या कहा जाता है भाई, उपोष्ण कटिबंध। याद रहेगा? समझ में आया उपोष्ण कटिबंध में VAYUDAAB क्यों ज्यादा है? भाई इसे आप ऐसे भी लिंक कर सकते हो, ये कर्क रेखा के पास का क्षेत्र है। कर्क रेखा में आपकी सूरज की किरणें जिस दिन आ, सीधी पड़ती है उस दिन वहां का तापमान ज्यादा होता है, इसलिए ऐसा होता है। चाहो तो आप ऐसा भी लिंक कर सकते हो, या एक्चुअल जो कारण है, ऑथेंटिक कारण है वो ये है। समझ में आया? एक बार फिर से बता दे रहे हैं क्या हुआ भैया कि ये जो आपकी निम्न दाब का क्षेत्र है, उष्ण कटिबंध है, उष्ण कटिबंध में हवाएं एक साथ आती है, निम्न दाब का क्षेत्र होने के कारण गर्म होकर हल्की उठती है, हाँ, गर्म होकर हल्की होती है और ऊपर उठती है। वही हवाएं आधी उत्तरी गोलार्ध में चल देती है और दक्षिणी गोलार्ध में चल देती है। चूंकि वो ठंडी होकर वापस नीचे दब के आ रही है, उसमें VAYUDAAB ज़्यादा है, इसीलिए उच्च VAYUDAAB का क्षेत्र, हाई प्रेशर बेल्ट कहाँ पे बनता है, 30 से 35 डिग्री के क्षेत्र में। अब ऐसा पाया गया। अब इस क्षेत्र को क्या है, ये जो आपका हाई प्रेशर बेल्ट है, एक तो इसे आप उपोष्ण कटिबंध कहेंगे, सब ट्रॉपिकल जोन भी कहेंगे, और एग्जाम में क्वेश्चन आता था इसे अश्व क्षेत्र या अश्व पेटी या अश्व बेल्ट भी कहा जाता है। हॉर्स जोन, अश्व क्षेत्र, घोड़े का क्षेत्र। कैसे इसका पता कैसे चला? क्या हुआ कि भाई एक कहानी है, आपने हो सकता है कहीं सुना भी होगा कि भाई पहले जहाज का जो समय, जहाज जो समुद्र से क्रॉस करके ले जाया जाता था, आदम जमाने का जहाज जो जिसमें पाल रहते थे, कपड़े रहते थे और जिसमें मोटर मशीनें नहीं रहती थी, लकड़ी के बने बने बड़े बड़े जहाज रहते थे। तो जहाज को किसी नाविक के द्वारा ले जाया जा रहा था जिसमें ढेर सारे सामान, पशु पक्षी आयात निर्यात बिजनेस करने के लिए ले जा रहा था। तो जैसे ही वो इस क्षेत्र को क्रॉस करता है, जैसे ही ये जो हाई प्रेशर बेल्ट वाला क्षेत्र है इसे क्रॉस करता है, जैसे ही यहाँ पर पहुंचता है हाई प्रेशर बेल्ट वाले क्षेत्र में, तो उसे क्या महसूस होता है कि भाई जहाज, भाई सीधी सी बात है, अगर यहाँ पर ये जो बीच वाला क्षेत्र है यहाँ वायु का दबाव नहीं है तो जो यहाँ समुद्र की लहरें भी रहेंगी वो सामान्य रहेंगी, लेकिन अगर वायु का दबाव आ रहा है तो वो समुद्र की सतह को भी दबाएगा और वहाँ लहरें भी क्या होंगी, ऊपर नीचे होने लगेंगी। तो वही नाविक कौन सा नाविक? जो यहाँ से सब पशु पक्षी को और खासकर ढेर सारे घोड़े को लेके जा रहा था। उसी के नाम से इस जगह का नाम बना है, क्योंकि वो ढेर सारे घोड़े लेके जा रहा था नाव में। तो नाव में वो ढेर सारे घोड़े लेके जा रहा था। तो जैसे ये तीस डिग्री वाले क्षेत्र में पहुंचता है, ठीक, तो यहाँ पे उसे क्या महसूस होता है कि भैया समुद्र जो है उसकी सतह हिल रही है, लहर जो है काफ़ी ऊपर नीचे हो रही है। तो उसको ऐसा लगता है कि उसके पास सामान ज़्यादा है इसीलिए ये ऐसा हो रहा है। तो क्या करता है, अपने जहाज़ से खाने पीने के सामान फेंकने लगता है। फिर धीरे से अपने समा जहाज़ से एक घोड़ा फेंकता है और घोड़ा ही उसका मुख्य वस्तु रहता है जिसका वो बिजनेस करने जाता रहता है। और अपनी जान बचाने के लिए धीरे धीरे वो सारे घोड़े फेंक देता है। और जैसे ही सारे घोड़े फेंक देता है तब तक वो ये 35 डिग्री वाले क्षेत्र को क्रॉस करके आगे निकल जाता है। तो उसको क्या लगता है कि भैया उसने घोड़ा को सारा फेंक दिया इसलिए वो बच गया, लेकिन उस समय उसे पता नहीं था। बाद में शोध की गई तो पता चला कि हाँ, ये 30 से 35 डिग्री वाला जो क्षेत्र है ये एक ऐसा क्षेत्र है जहाँ वायु का दबाव जो है काफ़ी ज़्यादा रहता है, इसीलिए इसे उच्च VAYUDAAB का क्षेत्र घोषित किया गया, हाई प्रेशर बेल्ट डिक्लेयर किया गया और इसे क्या कहा गया भैया आपका उपोष्ण कटिबंध। चूंकि घोड़े को फेंकने के कारण इस जगह की खोज हुई, मतलब घोड़े को फेंके जिससे जान बची, जान बची तभी तो आदमी बता पाया कि ऐसा ऐसा उसको कुछ एहसास हुआ है, तब भूगोलवेत्ता लोग पहुंचे और वहां पे जाके रिसर्च किए, ठीक। इसीलिए इस क्षेत्र को चाहे उत्तरी गोलार्ध में चाहे दक्षिणी गोलार्ध में क्या कहा जाता है, अश्व क्षेत्र कहा जाता है। तो आपसे एग्जाम में पूछे उपोष्ण कटिबंध कहाँ होता है, तो 30 से 35 डिग्री उत्तरी गोलार्ध या 30 से 35 डिग्री दक्षिणी गोलार्ध, ठीक है। 30 से 35 डिग्री की अक्षांश रेखा के बीच उत्तरी गोलार्ध में या दक्षिणी गोलार्ध में क्या उपोष्ण कटिबंध या अश्व क्षेत्र भी इसे कहा जाता है, याद रहेगा, ठीक। अब ये जो उष्ण कटिबंध है ये भी याद रखेंगे कि ये क्या है भैया आपका लो प्रेशर बेल्ट है, और वैसे ही ये उपोष्ण कटिबंध है ये क्या है आपका हाई प्रेशर बेल्ट है, इसे भी साथ में याद रखेंगे, ठीक है। यही तो समझना जरूरी है, तभी तो हम हवाएं उच्च VAYUDAAB से निम्न VAYUDAAB की ओर चलाएंगे, ठीक। चलिए अब यहाँ पे हम चलते हैं, फिर अगला VAYUDAAB क्या होता है। देखिए सात VAYUDAAB के क्षेत्र होते हैं जिसमें तीन हम देख लिए, एक ही आपका भूमध्य रेखा वाला लो प्रेशर बेल्ट और दो तीस से पैंतीस और तीस से पैंतीस वाला, ठीक है। अब आगे चलते हैं, अब सीधा हम अपने ध्रुव में आ जाते हैं। ये आपका हो गया नॉर्थ पोल और ये हो गया आपका साउथ पोल, ठीक है। अब ध्रुवीय क्षेत्र है, बहुत ही आसान है, टेम्परेचर से लिंक करना है। ध्रुवीय क्षेत्र कहने का मतलब क्या होता है कि भाई यहाँ पर सूरज की किरणें तो लंबवत पड़ती ही नहीं है, और दोनों ध्रुवों में छः छः महीने के दिन और छः छः महीने के रात, यानी छः महीना तो कड़ाके की ठंड है और सूरज की किरणें तो लंबवत बिल्कुल नहीं पड़ती हैं। इसीलिए ध्रुवों में क्या होता है भैया, तापमान एकदम निम्न होता है, ठीक है। तो चूंकि यहाँ पे तापमान निम्न होता है तो ये वाला आपका क्या कहलाता है, उपोष्ण कटिबंध, और ये कहलाएगा आपका क्या, ध्रुवीय कटिबंध। ये क्या कहलाएगा भैया आपका, ध्रुवीय कटिबंध। ध्रुवीय कटिबंध कहाँ होता है, दोनों ध्रुवों में होता है, उत्तरी और दक्षिणी दोनों पोल्स में होता है, साउथ पोल और नॉर्थ पोल, ठीक। चूंकि यहाँ पर तापमान बहुत कम होता है, ठीक है, ध्रुवों में तापमान बहुत कम होता है, इसीलिए VAYUDAAB क्या रहता है, उच्च। भाई धरातल ठंडा, जमीन ठंडा, माहौल ठंडा, हवाएं गर्म होकर ऊपर ही नहीं उठेगी, हवाएं तो वहां दबती ही रहेंगी, VAYUDAAB वहां पे उच्च ही होता रहेगा, ठीक है। तो इसीलिए ये वाला क्षेत्र क्या होता है भैया, हाई प्रेशर बेल्ट का क्षेत्र होता है। ये वाला क्षेत्र क्या होता है आपका, हाई प्रेशर बेल्ट का क्षेत्र होता है, याद रहेगा, ठीक। चलिए अब हाई प्रेशर बेल्ट है, क्लियर है यहाँ पे, ठीक। अब थोड़ा सा और समझते हैं, ये बीच में एक लो प्रेशर बेल्ट होता है, ठीक है, जिसे हम उपध्रुवीय कटिबंध कहते हैं। चौथा कटिबंध क्या है भैया आपका, उपध्रुवीय कटिबंध, इसे हम कहेंगे उपध्रुवीय कटिबंध। ये कहाँ से कहाँ तक रहता है, ये 60 डिग्री से 65 डिग्री उत्तरी अक्षांश और वैसे ही 60 डिग्री से 65 डिग्री दक्षिणी अक्षांश में रहता है, ठीक है। ये वाला जो क्षेत्र है 60 डिग्री से 65 डिग्री, वैसे ही यहां भी आपका 60 डिग्री से 65 डिग्री, ठीक है। इसे हम कहते हैं उपध्रुवीय कटिबंध, ठीक है, उपध्रुवीय कटिबंध। और ये लो प्रेशर बेल्ट होता है। कैसा होता है ये, लो प्रेशर बेल्ट, निम्न दाब का क्षेत्र होता है, लो प्रेशर बेल्ट होता है। अब ये लो प्रेशर बेल्ट होता क्यों है, इसे हम समझ लेते हैं, ये भी एग्जाम में आता है ना क्वेश्चन, ठीक है। इसका लो प्रेशर बेल्ट होने का बहुत ही साधारण सा कारण है। देखिए यहाँ पे लो प्रेशर बेल्ट था, हमने क्या समझा, हवाएं यहाँ से क्या होती भैया, गर्म होकर हल्की होती है और ऊपर उठने लगती है। यही हवाएं ऊपर उठकर जब यहाँ 30 से 35 डिग्री के बीच आती है, दबती है, ठंडी होकर जब ये वापस नीचे की ओर आती है, दबती है, तो यहाँ पे VAYUDAAB क्या होता है, उच्च होता है। क्लियर। अब यहाँ पर भी आपका VAYUDAAB उच्च है और यहाँ पर भी VAYUDAAB उच्च है। क्लियर हो रहा है? यहाँ पर भी VAYUDAAB उच्च है और यहाँ पर भी VAYUDAAB उच्च है। हवाएं हमेशा उच्च VAYUDAAB से निम्न VAYUDAAB की ओर चलने लगती है, तो एक हवा आपका उच्च VAYUDAAB से निम्न VAYUDAAB की ओर इधर चलेगी और वैसे ही दूसरी हवा उच्च VAYUDAAB से इधर चलेगी। क्लियर? तो क्या होता है, एक हवाएं उच्च VAYUDAAB से इस तरफ चलती है, दूसरी हवा इस उच्च VAYUDAAB से इस तरफ चलती है।
ठीक, अब ये दोनों हवाएं जब आपस में आकर टकराती है एक क्षेत्र में, वो 60 से 65 डिग्री का क्षेत्र होता है। जब ये दोनों हवाएं आपस में आकर टकराती है कहाँ, 60 से 65 डिग्री के क्षेत्र में, तो यहाँ पर आपका अभिसरण का क्षेत्र निर्मित होता है। उस अभिसरण के क्षेत्र के निर्मित होने के कारण यहाँ पर VAYUDAAB क्या हो जाता है आपका, निम्न हो जाता है, लो प्रेशर बेल्ट क्रिएट होता है। क्लियर हो रहा है भाई? सीधी सी बात है, दो तरफ से हवाएं आकर आपस में टकराएंगी तो दो तरफ से हवा की मात्रा आ रही है, दो तरफ से पवनों की मात्रा आ रही है, तो जब दो तरफ से पवनों की मात्रा आएंगी तो वो वहीं रहेगी क्या? वो धरातल में जमीन के अंदर तो जा नहीं सकती है, स्वाभाविक है वो ऊपर उठने लगेगी। और जैसे ही वो ऊपर उठने लगेगी यानी वहां पे VAYUDAAB क्या हो गया है, निम्न हो गया है, लो हो गया है। इसे ही कहा जाता है क्या, अभिसरण। क्लियर हो रहा है, समझ में आ रहा है ये? ठीक है, चूंकि दोनों तरफ उच्च VAYUDAAB से हवाएं आती है, यहाँ पर मिलती है और ऊपर उठने लगती है। अब उनकी मात्रा इतनी हो जाती है कि वो ऊपर उठने लगती है। यहाँ तापमान कारण नहीं है, हवाओं का यहाँ पर आना और ऊपर उठना, ऊपर उठने के कारण यहाँ पे क्या होता है, निम्न दाब बन जाता है। चूंकि हवाएं ऊपर उठ रही है यानी वो निम्न दाब है, प्रेशर जो है वहां पे लो है, इसीलिए 60 से 65 डिग्री उत्तरी अक्षांश में और 60 से 65 डिग्री दक्षिणी अक्षांश में क्या होता है, लो प्रेशर बेल्ट बनता है। क्लियर हुआ? चलिए एक बार मैं आपको फिर से बता देता हूँ, फिर हम पवनों में आएंगे। तो क्या होता है लो प्रेशर बेल्ट को हम समझते हैं, फिर से एक बार ध्यान से देख लेते हैं। ये हो गया आपका भूमध्य रेखा वाला क्षेत्र हो गया। भूमध्य रेखा वाला क्षेत्र कहने का मतलब वर्ष भर सूरज की किरणें पड़ रही है, वर्ष भर सूरज का तापमान मिल रहा है, तापमान बहुत ज़्यादा है, तापमान बहुत ज़्यादा होने के कारण क्या है, VAYUDAAB निम्न है, या तापमान बहुत ज़्यादा है जिसके कारण हवाएं जो है गर्म होकर यहाँ से ऊपर उठ रही है, हल्की होती है, गर्म होने से हल्की होती है और ऊपर उठ रही है, जिसके कारण अब चूंकि हवा ऊपर उठ रही है यानी वायु वहां दब नहीं रही है, वायु क्या हो रही है, उठ रही है, इसीलिए लो प्रेशर बेल्ट बना। ठीक है, तो यहाँ पर लो प्रेशर बेल्ट किस कारण से बनता है, यहाँ पर लो प्रेशर बेल्ट सूर्य ताप के कारण बनता है। क्लियर हुआ? ठीक, अब ये जो हवाएं गर्म होकर ऊपर उठती है वो वापस धरातल पे लौटती है, ऊंचाई के साथ तापमान कम होते जाता है, हमने समझा है। तो जैसे ही हवा ठंडी होती है नीचे दबती है यानी VAYUDAAB बढ़ता है, और ये VAYUDAAB किस क्षेत्र में बढ़ता है, 30 से 35 डिग्री के क्षेत्र में बढ़ता है। तो यहाँ VAYUDAAB उच्च होने का कारण क्या होता है, हवाओं का VAYUDAAB नीचे होने का कारण क्या होता है, हवाओं का नीचे आना, हवाओं का नीचे उतरना, जिसके कारण यहाँ पे क्या होता है भैया, VAYUDAAB उच्च होते जाता है। ठीक, सेम चीज यहाँ दक्षिणी गोलार्ध में भी होती है। यहाँ भी क्या कारण होगा आपका, हवाओं का नीचे उतरना, याद रहेगा, ठीक है। अब इसके बाद ये जो ध्रुवीय क्षेत्र है यहाँ तापमान निम्न होता है, ठीक है। तो यहाँ आपका उच्च VAYUDAAB का क्षेत्र होने का क्या कारण होता है? तापमान का निम्न होना, टेम्परेचर एकदम ज्यादा लो होना। भाई तापमान ही निम्न है, सब ठंडा है, पूरा आसपास जमीन का वातावरण ठंडा है, तो हवा तो गर्म होकर हल्की ही नहीं हुई ना, हवा तो सघन रह गई, दबी रह गई, इसीलिए उस क्षेत्र में VAYUDAAB क्या रहता है भैया? उच्च VAYUDAAB का क्षेत्र रहता है, ठीक। अब ये दोनों उच्च VAYUDAAB के क्षेत्र से हवाएं आती हैं और जब ये हवाएं एक दूसरे से मिलती है तो जैसे ही हवाएं एक दूसरे से मिलती है तो भैया वो एक क्वांटिटी है और वो क्वांटिटी एक साथ आके वहां पे सघन होकर ठोस नहीं बन जाएगी, है तो हवा ही, तो वो एक दूसरे से टकरा के ऊपर उठने लगती है। और जब हवाएं ऊपर उठती है तो स्वाभाविक है वहाँ VAYUDAAB नहीं रह गया, VAYUDAAB निम्न होते जा रहा है। तो यहाँ हवाओं के ऊपर उठने के कारण, ठीक है, याद रखना है कि यहाँ उच्च VAYUDAAB क्यों हो रहा है, हवाओं के नीचे उतरने के कारण। और यहाँ पे आपका निम्न VAYUDAAB का क्षेत्र क्यों बन रहा है, हवाओं के ऊपर उठने के कारण। हवाओं के ऊपर उठने के कारण यहाँ पे क्या होता है, निम्न VAYUDAAB का क्षेत्र। सेम कहाँ पे होता है आपका, दक्षिणी गोलार्ध में भी होता है। क्लियर? तो इस प्रकार कितना हुआ, एक दो तीन चार पाँच छह सात। एकदम बेसिक क्वेश्चन एग्जाम का, पृथ्वी पर कितनी VAYUDAAB की पेटियां निर्धारित की गई है या कितने VAYUDAAB के क्षेत्र निर्धारित किए गए हैं, तो कितने हैं भैया, सात। पहला आपका उष्ण कटिबंध के पास का क्षेत्र, उष्ण कटिबंध कहाँ, दस डिग्री उत्तर से दस डिग्री दक्षिण तक, या पाँच डिग्री उत्तर से पाँच डिग्री दक्षिण भी लिखा है तो सही है। इसे ही डोलड्रम या शांत कटिबंध कहते हैं। क्यों? क्योंकि यहाँ पे चक्रवात तूफान नहीं आते। क्यों नहीं आते इसे भी और हम आगे समझेंगे। दूसरा होता है उपोष्ण कटिबंध, tropical zone, sub tropical zone. Sub tropical zone उपोष्ण कटिबंध तीस से पैंतीस डिग्री उत्तर रहेगा और दक्षिणी गोलार्ध में तीस से पैंतीस डिग्री दक्षिणी अक्षांश के पास रहेगा। इसे अश्व क्षेत्र भी कहते हैं। क्यों? क्योंकि घोड़े के बलिदान के फलस्वरूप जो इंसान बच गया उसने ही इसका एहसास महसूस किया और सब भूगोलवेत्ताओं को बताया, जिसके कारण इस क्षेत्र की खोज हुई। कहानी हम सुने तो इसीलिए इसे अश्व क्षेत्र भी कहा जाता है। ये एक प्रकार का क्या है, उच्च VAYUDAAB का क्षेत्र है, हाई प्रेशर बेल्ट है और ये लो प्रेशर बेल्ट है। फिर ध्रुवीय कटिबंध जो ध्रुवों में होता है, पोल्स में होता है, ठीक। ये ध्रुव में पाने जाने वाला कटिबंध कैसा होता है भैया, ये भी आपका हाई प्रेशर बेल्ट होता है, ध्रुवों में पाया जाने वाला कटिबंध उच्च VAYUDAAB का क्षेत्र होता है, ठीक।
उपध्रुवीय कटिबंध, जो आपका उपोष्ण और ध्रुव के बीच का निम्न VAYUDAAB का क्षेत्र है, लो प्रेशर बेल्ट है, वो आपका क्या कहलाएगा? उपध्रुवीय कटिबंध, लो प्रेशर बेल्ट। अब यहां हम समझ गए हैं VAYUDAAB, ठीक है। अब VAYUDAAB स्वाभाविक है। अब हम क्या देखेंगे कि हवाएं उच्च VAYUDAAB से निम्न VAYUDAAB की ओर जा रही है, तो एक हवा भैया यहां से ऐसे जाएगी, एक हवा यहां से ऐसे जाएगी, फिर उच्च VAYUDAAB से निम्न VAYUDAAB की ओर, यानी एक हवा ऐसे जाएगी, सेम एक हवा यहां से ऐसे जाएगी उच्च VAYUDAAB से निम्न VAYUDAAB की ओर, फिर एक हवा ऐसे जाएगी उच्च VAYUDAAB से निम्न VAYUDAAB की ओर, और यहाँ भी उच्च VAYUDAAB से निम्न VAYUDAAB की ओर। अब इधर तो जाएगी नहीं ना आसमान में, इधर ही जाएगी भैया हवा, सीधी सी बात है, उच्च VAYUDAAB से निम्न VAYUDAAB की ओर। लेकिन हवाएं ऐसा सीधे नहीं चलती, हवाएं तिरछी चलती, ठीक है। अब तिरछी चलती है, एक्चुअल हवाओं की दिशा होती है ये, और इस क्षेत्र में हवाओं की दिशा होती है कुछ इस प्रकार, और इस क्षेत्र में हवाओं की दिशा होती है सेम। यहाँ पे हवाओं की दिशा ऐसी रहती है, यहाँ हवाओं की दिशा ऐसी रहती है, और यहाँ हवाओं की दिशा इस प्रकार रहती है। तो हवा तो सीधी चलना चाहिए, लेकिन हवा अपनी दिशा बदल लेती है। क्यों बदल लेती है? फेरल के नियम के अनुसार बदलती है। फेरल का नियम क्या है? ये पवनें आपकी क्या कहलाती है? ये सारी स्थायी पवनें हैं जो साल भर चलती है, जैसे व्यापारिक पवन, पछुआ पवन और ध्रुवीय पवन। ये पवनें क्या है, इनकी खासियत क्या है, ये अपनी दिशा क्यों बदल लेती है, स्थायी पवनें क्या होती है, अगर स्थायी पवनें हैं तो अस्थायी पवनें क्या होती है, और स्थानीय पवनें क्या होती है, समीर क्या होता है, जल समीर, थल समीर, पर्वत समीर, घाटी समीर क्या होता है, ठीक है, और इसमें से कौन सी पवनों से भारत में मानसून आता है, इन सारी बातों को हम आने वाले वीडियोस में देखेंगे। सबसे ज़रूरी यही था VAYUDAAB की पेटियों को समझना, VAYUDAAB की स्थितियों को समझना। अब हम VAYUDAAB की स्थिति को अच्छे से समझ चुके हैं, इसके बाद हम हवाएं चलाएंगे। जो आखिरी में मैंने बनाया है ना डायग्राम, अब इसके बाद हम हवाएं चलाएंगे। तो भाई अब ये इसे हम छोड़ते हैं अभी हवाओं के डायरेक्शन को, ये हम बाद में देखेंगे, अगली क्लास में देखेंगे। अभी तो हम केवल प्रेशर बेल्ट को समझे हैं, VAYUDAAB की जो पेटियां हैं इसे ही हम समझे और इसे ही समझते हैं, ठीक है। तो आप नोट डाउन कर सकते हैं सारी चीज़ों को। अगले वीडियो सेशन में अब हम हवाओं को चलाएंगे, क्योंकि अब हम हवा चलाना सीख गए, अब हमको पता है हवा कहाँ से कहाँ चलेगी, बस वो कौन सी हवा है ये हमको जानना है, ठीक। उससे भी ढेर सारे क्वेश्चन आपके एग्जाम में बनते हैं, कैसे क्वेश्चन बनते हैं आने वाले वीडियोस में हम चर्चा करेंगे। I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, ठीक। तो आप ज़रूर लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों से, अपना रिव्यू कमेंट में ज़रूर बताएं। GEOGRAPHY या किसी भी विषय से संबंधित यदि आप किसी टॉपिक पर वीडियोस चाहते हैं तो कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं। ये JALWAYU वाला सेक्शन की सीरीज़ हम तब तक देखते रहेंगे जब तक JALWAYU के सारे टॉपिक ख़त्म नहीं हो जाते। यकीन मानिए JALWAYU से रिलेटेड एक भी क्वेश्चन ऐसा आपसे एग्जाम में नहीं होगा जो कंफ्यूजन की वजह से छूटेगा। सारा कॉन्सेप्ट हम क्लियर कर देंगे, बेफिक्र रहिए, ठीक है। तो I hope आपको अभी जितना मैंने बताया है समझ में आया होगा।
तो तब तक आप SAKAR ACADEMY से जुड़े रहिए और भी वीडियोस हमारे देखिए। अक्षांश रेखा वाला वीडियो यदि आपने नहीं देखा है, हमारे चैनल पे अवेलेबल है, उसे ज़रूर देखिए, क्योंकि वो ज़रूरी है आपको देखना, तभी आपको समझ में आएगा ज़ीरो डिग्री भूमध्य रेखा क्या है, कैसा है। ये जो तीस डिग्री, पैंतीस डिग्री, साठ डिग्री, पैंसठ डिग्री अक्षांश मैं कह रहा हूँ कि भाई थर्टी डिग्री आपका नॉर्थन लैटिट्यूड हो गया, थर्टी फाइव डिग्री साउथर्न लैटिट्यूड हो गया, ये क्या है, ये आप अक्षांश रेखा वाले वीडियो में बना चुका हूँ, उसमें देखिए, तभी आपको समझ में आएगा। ठीक है, इसके साथ ही मैं आपको यह भी बताना चाहूँगा कि आप SAKAR ACADEMY में CGPSC प्रीलिम्स की कंप्लीट ऑनलाइन तैयारी घर बैठे ही कर सकते हैं हमारे ऑनलाइन कोर्सेज को ज्वाइन करके। साथ ही CGPSC मेंस की भी पूरी तैयारी आप ऑनलाइन माध्यम में SAKAR ACADEMY के एप्लीकेशन के थ्रू कर सकते हैं, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन पर आपको दिया हुआ है। इसके अतिरिक्त आप GEOGRAPHY या गणित रीजनिंग या जीएस की किसी भी सब्जेक्ट की पृथक कक्षा भी ज्वाइन करना चाहते हैं तो वो भी ऑनलाइन प्रारूप में अवेलेबल है, आप जिसे फॉलो कर सकते हैं। तब तक आप रिवाइज कीजिए, घर में रहिए, सुरक्षित रहिए। Thank you.